हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो का टॉपिक है Verb में ing लगाने के नियम, कि Verb में हम ing किस तरह से लगाएंगे। फर्स्ट नंबर देखिए, यदि Verb के अंत में कोई कॉन्सोनेंट हो तो उसके अंत में ing जोड़ देते हैं, जैसे ईट, ईटिंग। सेकंड, यदि Verb के अंत में ई हो तो ई को हटाकर ing जोड़ देते हैं, जैसे मेक, मेकिंग। यदि एक सिलेबल वाले Verb के अंत में एक कॉन्सोनेंट हो और उसके पहले एक शॉर्ट वोवल ह्रस्व स्वर हो, अर्थात Verb के अंत में एक शॉर्ट वोवल तथा एक कॉन्सोनेंट हो, तो ing को जोड़ने से पहले कॉन्सोनेंट को डबल कर देते हैं, जैसे कट, यहाँ पे टी कॉन्सोनेंट है और टी से पहले यू है, जो कि यू एक वोवल है, तो इस टी को हम डबल कर देंगे और ing राइट करेंगे, लिखेंगे C U double T I N G, cutting. Fourth number rule देखिए, यदि एक सिलेबल वाले Verb के अंत में कॉन्सोनेंट और उससे पहले एक से अधिक वोवल हो तो कॉन्सोनेंट को डबल नहीं करेंगे, डायरेक्ट हम ing जोड़ देंगे, जैसे beat, B E A T, last में एक कॉन्सोनेंट है लेकिन उससे पहले एक से अधिक वोवल हो तो लास्ट वाले को हम वोवल कॉन्सोनेंट को डबल नहीं करेंगे, डायरेक्ट ही ing उसमें जोड़ देंगे। तो बीट का ing फॉर्म बनेगा beating. Thank you, have a nice day. फिर मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में नए टॉपिक और नए लेसन के साथ।